आज बन रही है व्रत की बहुत ही स्पेशल रेसिपी। आज हम बनाने वाले हैं व्रत वाले पकौड़े, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं, कुरकुरे होते हैं और बहुत कम समय में ये बनकर तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए उबले हुए आलू। तो दो आलू को उबाल कर छील कर लिया है। आलू को ना मैंने दो हिस्सों में करके उबाला था ताकि इसे ये जल्दी उबल जाए। अब आलू को छीलने के बाद ऐसे हाथों से मैश करेंगे। बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है। थोड़े मोटे मोटे से टुकड़े अगर इसमें आलू के रहेंगे ना तो पकौड़े का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ध्यान रखना, इसे आपको ग्रेटर से ग्रेट नहीं करना है। ये मैंने लिया है एक कप राजगिरी का आटा, जो कि मार्केट में इजीली मिल जाता है, व्रत में इसे खाया जाता है। आपके यहाँ राजगिरी के आटे को क्या कहा जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। यहाँ पर स्वाद अनुसार इसमें सेंधा नमक डाल दें, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाला है, आधा चम्मच मैंने साबुत ज़ीरा डाल दिया है और इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ में डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। अगर आप व्रत में हरी मिर्च या जीरा नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर देना है। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। तो पहले ना आपको थोड़ा ही पानी डालना है, क्योंकि आपको कोई पतला घोल नहीं बनाना है, इसे थोड़ा गाढ़ा ही रखेंगे। तो पानी को मिक्स कर दिया है। अभी इसमें और ज़रूरत महसूस हो रही है पानी की, तो मैंने थोड़ा पानी और डाल दिया है। देखिए इस तरीके का घोल रखेंगे कि जब हम हाथों से इसके पकौड़े बनाएं ना तो इजीली बन जाए। तो ये देखिए इस तरीके का आपको इसे गाढ़ा रखना है। अब आपको क्या करना है, एक कढ़ाई में अच्छे से घी को गर्म कर लेना है और बस हाथों से ऐसे बैटर लेकर इसके पकौड़े आपको इसमें डालते जाने हैं। पकौड़े फ्राई करते समय गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और घी अच्छा गर्म होना चाहिए। देखिए आप चाहें तो ये पकौड़े ना ऑयल में फ्राई कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ व्रत में ऑयल नहीं खाया जाता तो मैंने घी में फ्राई कर रही हूँ। कढ़ाई में इन्हें डालने के बाद ना तुरंत ही आपको इन्हें उलट पलट नहीं करना है। एक डेढ़ मिनट के लिए इन्हें फ्राई होने दें, उसके बाद उलट पलट कर फ्राई करें। डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक आप इन्हें फ्राई करेंगे। ये पकौड़े ना खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, एकदम कुरकुरे होते हैं, बहुत ही मज़ेदार। और सबसे अच्छी बात, आसानी से आप इन्हें व्रत में बना सकते हैं। ये देखिए पकौड़े हो चुके हैं फ्राई, कलर कितना शानदार आया है, देखने में ही बहुत मज़ेदार लग रहे हैं और खाने में तो लाजवाब। बिना व्रत के भी आप ये पकौड़े कभी भी बना सकते हैं और इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। पकौड़े हो चुके हैं फ्राई, इन्हें निकाल लेते हैं और गर्मा-गर्म इन्हें सर्व करते हैं। अब ये जो व्रत के पकौड़े हैं ना, इन्हें आप चाहें तो दही के साथ खा सकते हैं या व्रत वाली हरी चटनी के साथ या नारियल की चटनी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए एकदम कुरकुरे, बहुत ही मज़ेदार, तो ट्राई करना तो बनता है।